हेलो दोस्तों, YASH TV की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने मेरा ये वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देखिए, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और आपको बहुत कुछ सीखने मिल सकता है। दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे शेयर्स के बारे में जो मार्केट में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। सबसे पहला है ruchi soya, दूसरा है IRCTC और तीसरा है HDFC asset management. ये स्टॉक्स के बारे में आपको पता ही होगा, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो शायद आपको नहीं पता होगी या फिर आपका नॉलेज बढ़ा देगी। दोस्तों, ऐसा ये वीडियो मैं पहली बार कर रहा हूँ, तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आपने YASH TV को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ YASH TV को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं हमारे पहले स्टॉक पर जो कि है ruchi soya. दोस्तों, मंडे का मार्केट क्लोज हो चुका है और आज के दिन ruchi soya 357.3 पर क्लोज हुआ है। दोस्तों, ruchi soya को Patanjali ग्रुप ने अक्वायर किया था और उसके बाद स्टॉक वापस 17 रुपये पर लिस्ट हुआ था। Patanjali ग्रुप के बाबा रामदेव जी ने कहा है कि वो ruchi soya में 5 लाख करोड़ का टर्नओवर लेकर आने वाले हैं। अभी जैसे स्टॉक प्राइस ऊपर गया है, शायद वैसे ही टर्नओवर भी आ जाए। दोस्तों देखिए, मुझे किसी भी कंपनी से कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है या फिर मैं किसी कंपनी को डिफेम भी नहीं करना चाहता, लेकिन सिर्फ एक बात हमें इंश्योर करनी है कि इस चक्कर में इनोसेंट इन्वेस्टर्स का पैसा डूबना नहीं चाहिए। इसीलिए ये चैनल बना था और हमने ऐसे बहुत सारे वीडियोस बनाए थे आरकॉम पे, येस बैंक पे और बॉम्बे रेयन पे, आप जाकर चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, Share Price में तो प्रीमियम आ गया है अभी ruchi soya के, लेकिन ruchi soya के बैलेंस शीट में क्या है वो पहले हम देख लेते हैं। तो ruchi soya के बैलेंस शीट में पहले है शेयर कैपिटल जो कि है 65 करोड़ रुपीस, तो वो तो ठीक है। उसके बाद रिजर्व्स आते हैं। ruchi soya के रिजर्व्स माइनस में है, जैसे कि आप देख सकते हो 4700 करोड़ माइनस में है ruchi soya के रिजर्व्स। इसके बाद ruchi soya की बोरोइंग्स, ruchi soya की बोरोइंग्स भी बहुत ज़्यादा है, 8000 करोड़ के ऊपर है ruchi soya की बोरोइंग्स। दोस्तों, ruchi soya का मार्केट कैपिटल जो है ये 10,000 करोड़ रुपीज़ है और इसी के सामने ruchi soya की बोरोइंग्स, रिजर्व्स की मैं बात ही नहीं कर रहा, सिर्फ बोरोइंग्स की बात कर रहा हूँ, जो कि है 8,000 करोड़ रुपीज़। अभी हम ruchi soya के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखते हैं। ruchi soya का सेल्स टर्नओवर है अराउंड 12,700 करोड़ और इतना बिजनेस करने के बाद ruchi soya में नेट प्रॉफिट है वो -10 करोड़ है। और फिर -10 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करने के बाद ruchi soya के जो कैश फ्लोज है, नेट कैश फ्लोज पॉजिटिव 120 करोड़ है।
अभी ये नंबर्स, अभी ये सब चीज़ें मेरी समझ के बाहर है और जो चीज़ें समझ में नहीं आती है उसमें हाथ नहीं डालना चाहिए। तो दोस्तों, ruchi soya के बारे में आपको क्या लगता है, आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, अगर ruchi soya सच में 5 लाख करोड़ का टर्नओवर अचीव कर लेती है तो मुझे जेन्युइनली बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि एक इंडियन FMCG player को मार्केट में होना ही चाहिए, क्योंकि बहुत सारे फॉरेन प्लेयर्स बढ़ गए हैं मार्केट में। लेकिन अगर ये सिर्फ ऑपरेटर्स का गेम रहने वाला है और आगे जाकर ruchi soya का स्टॉक नीचे गिरने वाला है तो फिर रिटेल इन्वेस्टर के लिए ये बहुत बुरी बात होगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है, ruchi soya HUL और कोलगेट जैसे प्लेयर्स को हरा पाएगी या नहीं, ये नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, ये वीडियो मैंने ट्रायल बेसिस पे बनाया था, तो अगर ये वीडियो में मुझे 100 लाइक्स मिल जाते हैं तो मैं आगे के 2 स्टॉक्स में कंटिन्यू करूँगा। दोस्तों, अगले 2 स्टॉक्स की इन्फॉर्मेशन मैं कोई दूसरे पार्ट में बताऊंगा। इस वीडियो पे अगर आपने मुझे 100 लाइक्स दे दिए तो अगले पार्ट में मैं IRCTC और HDFC AMC को कवर करूंगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। गाइज़, अगर आपको मेरा ये इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला कॉन्सेप्ट पसंद आया तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बताइए कि मुझे ये डेली बेसिस पर कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।